हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज हम बाजू का बहुती सिंपल और सुन्दर डिजाइन बनाएंगे बटन्स के साथ उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें तो चलिए बाजू को इस तरह से रखा है जो उसका लाइनिंग है वो भी ऐसे ही रखा है अगर आप लाइनिंग नहीं लगा रहे हो तो आप नॉर्मल बाजू को ही रख सकते हो तो यहां पर मैंने 1.5 इंच लिया है यहां पर 4 इंच तो इसको इस तरह से निशान लगा लेंगे हम ति अब इसको हम काट लेते हैं अब इसको इस तरह से ये देखिए इस तरह से लगे गए अब जो lining है उसको हम जो इसकी सीधी वाली side है कपड़े की उसके उपर रखेंगे अगर आप lining नहीं लगा रहे हो तो आप उसके नीचे कोई कपड़ा लगा सकते हो जैसे हम गले में लगाते हैं तो इस तरह से यहां से हम start करेंगे जो उसकी मोरी होती है बाजू की वहां से और पूरे में इस तरह से हम एक-एक पैर की सिलाई लगाएंगे यह सिलाई लग गए अब हम इसमें चोटे-चोटे कट लगाएंगे कट लगाने के बाद हम इसको सीधा कर लेंगे पलट लेंगे और अच्छे से जो इसके यह कोने है वो अच्छे से निकाल लेंगे अब इसके उपर हम बिल्कुल कोने कोने पे एक सिलाई लगाएंगे बिल्कुल आप फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाना जो लाइनिंग है उसको और जेस्ट करते हुए थाकि उपर से वो दिखेना जैसे हम गले में लगाते हैं कपड़ा उसी तरह से इस तरह से हम कोने पे सिलाई लगा लेंगे तो ये सिलाई हमारी लग गई है ये देखिए इस तरह से अब हम एक पट्टी लेंगे ये है चार इंच चौड़ी पट्टी है ये और लंबाई में आप अपने हिसाब से इसकी लंबाई रख सकते हो जितना आपने बाजू को आगे से एक खुला रखना है लूज रखना है 14, 15, 16 कितना भी आप रख सकते हो अगर एक्सटा बचेगी तो उसको हम काट लेंगे तो अब इस पट्टी को उल्टारा करके इस तरह से हम एक पैर की सिलाई लगा लेंगे तो ये दोनों पट्टियां इस तरह से हम रेडी कर लेंगे तो ये पट्टियां हमारी रेडी हो गई है अब हम इनको सीधा कर लेंगे किसी पैन या किसी सीजर कैसे भी क्यूंकि ये बहुत बड़ा है तो इजीली ये सीधा हो जाएगा ये देखिए इस तरह सीधा कर लिया जो उसकी जो सिलाई है वो हमने बिल्कुल सेंटर में करके फिर उसको प्रेस करना है तो ये दोनों पट्टियों को हमने सीधा कर लिया है अब इस तरह से मैंने इनको प्रेस कर लिया है बिल्कुल जो उनकी स्लाई है वो नीचे आ जाएगी अब हम एक पट्टी लेकर बिल्कुल इस तरह से बाजु के जो फ्रंट होता है जो मोरी जहां पे होती है वहाँ पे हम रखके लगाएंगे तो बीच का जो डिस्टेंस है हम नॉर्मल जितना हमने बनाया हुआ वैसा रखेंगे पट्टी को बिल्कुल भी खीच के नहीं लगाना है और ना ही उसको लूज छोड़ना है तो इस तरह से हम ये पट्टी को दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से बिल्कुल किच्चना नहीं चाहिए और ना ही उसको लूज रखना है ये एक पट्टी हमने लगा दी है अब इसके साथ ही दूसरी पट्टी को भी हम अटैच करेंगे बिल्कुल उसके साथ साथ दूसरी पट्टी के उपर चढ़ा के नहीं लगाना है उसके बिल्कुल साथ में लगाना है इस तरह से इस पे भी हम वैसे ही जो डबल सिलाई है दूसरी साइड में वो लगा लेंगे इस तरह से तो इसके बाद जो एक्स्टा कपड़ा हमारा पट्टी वाला जो बचता है उसको हम काट लेते हैं अब देखिए पट्टियां लग गई हैं अब हम इसके उपर बटन लगाएंगे तो बटन लगाने के लिए सबसे पहले हम बिल्कुल उसका जो सेंटर है जो आपकी बाद जो का सेंटर रहेगा जहां पर वो कट आया था वहां पर हमने इस तरह से पट्टी को दोनों कोने से हमने स्टीच लगाना है और फिर बीच में खीच देना है तो इस तरह से बन जाएगा फिर हमने इसके उपर पहले इसको पक्का कर लेंगे फिर इसके उपर इस तरह से बटन अटाच करेंगे आप अपनी चोईस के कोई भी बटन लगा सकते हैं आप इसको इस डिजाइन को किसी कंट्रास्ट के साथ भी बना सकते हैं अगर आपकी सलवार किसी और कलर की है तो उस कलर की आप पट्टी लगा सकते हैं तो और भी ज्यादा अच्छा लगेगा ऐसे हम दूसरी पट्टी के उपर भी इस तरह से बटन जो है वो अटैच कर लेंगे पहले हम सेंटर में सुई निकालेंगे फिर दोनों साइड से स्टी अब ये दोनों बटन हमारे लग चुके हैं अब हम दो बटन और लेंगे और यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में हमें वो लगाने हैं अब देखिए ये बटन भी मैंने लगा दिये हैं यहाँ पर तो अब देखिए ये बाजोब बनके हमारी बिल्कुल रेडी है और कितनी सु और सुन्दर तो आप भी ऐसे ही अपना डिजाइन बनाईए अगर आपकी कोई क्वाईरी है तो कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी आप मुझे कमेंट करके प्लीज बताईए और अच्छी और नही नही वीडियो देखने के लिए चैनल को करें मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ तिल देन बाबाई